लड़कियों के पहनावे को लेकर समाज में दूतर है की धारणा रही है एक रूणिवादी और दूसरा आधुनिक रूणिवादी लोग लड़कियों के पैंट, शर्ट, जीन्स और छोटे कपड़े पहनने के खिलाप रहे हैं वहीं दूसरी और आधुनिक विचारधारा के लोगों की नजर में लड़का और लड़की एक समान है लड़कियों के कपड़ों को लेकर एक बार फिर यह मामला सुरुखियों में चाया हुआ है मुंबई के गवर्णमेंट पॉलिटेकनिक कॉलेज की प्रिंस्पल ने लड़कियों को एक सक्त चेताबनी दी है उनके नुसाल लड़कियां अगर सलवार समीच पहने तो उनके हार्मोन्स ठीक रहेंगी आपको बताने उन्होंने कहा है कि मैंने सुना है कि लड़कियों में कम उम्र में ही पॉली सिस्टिक ओवरियन डिसीज का कारण उनका पहनावा है जब वे पुरुशों की तरह कपड़े पहनती हैं तो वो उनहीं की तरह सोचने और व्यभार करने लगती हैं इस तरह उनके दिमाग में भी एक तरह का जेंडर रोल रिवर्सल हो जाता है इस कारण उनमें कम उम्र में ही रिप्रोडेक्शन की प्राकरतेक इक्षा कम होने लगती है इसका परिणाम जैसी गंभीर बेमारियों की रूप में सामने आता है कॉलिज की एक स्टुडेंट ने ये भी बताया कि कॉलिज में लड़कियों पर चोटी बना कराने के लिए भी दवाब बनाया जा रहा है इसके लावा उन्हें शर्ट भी पैंट के बाहर रखने के लिए कहा जा रहा है कॉलिज की केंटीन में भी नोटिस लगाया गया है कि हरिस्मेंट रोकने के लिए लड़के और लड़किया लगलग बैठें वहीं दूसरी और विशिशग इस थोरी को सिरे से खारिज करते हुए इसे आविज्यानिक करार देते हैं डॉक्टर कहती हैं कि पॉलिस्टिक्स ओविरियन सिंड्रोम जैसी बिमारियों का कारड उनका पहनावा नहीं बलकि हार्मोनल आसन तूनल है नेक्स्ट नाइन स्परेचल से अकाश की रिपोर्ट झाल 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 झाल